Welcome friends, आपका target with Ramesh sir में स्वागत है। दैनिक नौकरी समाचार दो चौबीस फरवरी। पूनम द्विवेदी कोर्ट केस अपडेट, हल्फनामा नहीं SLP दाखिल हुई है। यूपी लेखपाल कल कोर्ट में क्या हुआ? UP LEKHPAL result 2022 कब आएगा? छत्तीस हज़ार पदों पर यूपी UP POLICE भर्ती विज्ञापन आने वाला है। यूपीपीएससी बिग न्यूज़, योग्य नहीं मिले अभ्यर्थी, पद रह गए खाली। यूपीपीएससी का इंटरव्यू भी चल रहे हैं और यूपीपीएससी का ऑप्शन हटने पे काफ़ी छात्र खुश हैं। इन सभी महत्वपूर्ण खबरों को हम लोग डिटेल से जानने वाले हैं। उससे पहले अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑल पर प्रेस कर लें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। सबसे पहले मैं आपको बात करना चाहूँगा यूपीएनएम को लेकर के। कल छात्र जो है, कल मैंने इस पर वीडियो बनाया हुआ था कि सुप्रीम कोर्ट में SLP दाखिल हुई है, इसको लेकर के तो कुछ छात्रों ने इसे मानने से इनकार कर दिया और कहा कि ये फर्जी है, जबकि ऐसा नहीं है। आपको मैं पहले बता दूँ, वेरीफाई करके मैं बोल रहा हूँ, ये डायरी नंबर है 5089। जब कोई छात्र, जब कोई निर्णय आता है कोर्ट की तरफ से और उस पर व्यापक प्रभाव पड़ते हैं समाज पे, लोगों पे, तो उसको लेकर के एक स्पेशल अपील दाखिल की जाती है, स्पेशल त्वरित अपील होती है, ये दाखिल की जाती है और इस, इसको लेकर के आयोग ने SLP दाखिल भी की है अपना पक्ष रखने के लिए। इससे पहले सरकारी वकील ने अपना पक्ष रखा था, मगर वो अच्छे से समझा नहीं पाए, इस वजह से स्टे आ गया। अब सरकार अच्छे तरीके से अपने इस, इस मुद्दे को अच्छे से समझाएगी, क्योंकि सरकार ने कोई नियम, नियम विरुद्ध कार्य नहीं किया। जो नियम बताया गया है, नियम के तहत ही 277 पद यूआर कैटेगरी में शामिल किए हैं, तो वो अपना पक्ष रखेगी अच्छी तरीके से, इसलिए उसने SLP दाखिल की है। इसमें कोई घबराने की बात नहीं है, हल्फनामा दाखिल नहीं किया है, SLP दाखिल की है। इस, इसमें आयोग और सरकार अपना पक्ष अच्छे से रख पाएगी, ताकि आप लोगों की जो 7189 बहनों को नियुक्त पत्र वितरण समारोह है, वितरण जो देना है, नियुक्त पत्र देना है, वो अच्छे से और जल्दी करा सके, इसीलिए उसने इस SLP दाखिल की है। आप लोगों के लिए सकारात्मक, सकारात्मक ही है, आप लोगों का कोई नुकसान नहीं है इसमें, इसलिए आप लोग परेशान ना हो। जल्दी आप लोगों के लिए कोई रास्ता ज़रूर खुलेगा। कुछ लोग कह रहे थे कि यह गलत है, ऐसी कोई न्यूज़ नहीं, तो SLP दाखिल हुई है, आप लोग इसके लिए परेशान ना हो, ये सत्य न्यूज़ है। और इसको सुनने वाले जो हैं वो हैं ऑनरेबल जज हरकेश रॉय और दूसरे जज हैं संजय करोल। इसकी अगली जो डेट है वो लगी है 20 तारीख, 20 मार्च दो, दो, बीस मार्च को लगी हुई है। इसमें जो पिटिशनर हैं वो 5 लोग हैं, पूनम, सुनीता और, और 2 पिटिशनर हैं।
पूनम सुनीता, दिव्या अवस्थी, सानू तिवारी और कोमल पांडे, ये सभी पाँच पिटिशनर हैं। तो फिलहाल आप लोगों को इस पर क्लियर कर दिया मैंने कि हाँ SLP दाखिल हुई है। आप लोग परेशान हो, सरकार चाहती है कि हम लोग जो, क्योंकि उसकी प्रतिष्ठा का सवाल हो गया, प्रतिष्ठा का हनन हुआ क्योंकि उसने घोषणा कर दी कि हम नियुक्ति पत्र इक्कीस तारीख को बांटेंगे और बीस तारीख शाम को ही रिजल्ट वो ऑर्डर आ गया। इसकी वजह से सरकार सरकार की भी किरकिरी हुई है। अपनी इस छवि को सुधारने के लिए कोई ना कोई आप लोगों के बीच में कोई सकारात्मक परिणाम लेकर जरूर आएगी, सकारात्मक न्यूज़ लेकर आएगी। आप लोग परेशान ना हो, होली से पहले आप लोगों की नियुक्ति हो जानी है। निश्चिंत रहिए आप लोग, धैर्य बना के रखिए और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल से जुड़ जाइए, आपको पल पल की अपडेट एएनएम से जुड़ी हुई मिलती रहेगी। चलिए अगली सूचनाओं को देख लेते हैं। अगली सूचना है वो है अगली सूचना है वो है यूपी लेखपाल को लेकर के। यूपी लेखपाल का कल कोर्ट केस में क्या हुआ, UP Lekhpal seven six six three seven six six three में कल कोर्ट जो केस था काफ़ी पीछे लगा हुआ था, इसको लेकर के उसमें सुनवाई हो नहीं पाई। अगली डेट जो है दो मार्च लगा दी गई है। तो आप लोगों की अगली डेट इसकी सुनवाई दो मार्च को होगी। इसमें सात सात केसों सात प्रश्नों को लेकर चैलेंज किया, जिसमें तीन प्रश्नों का समाधान हो गया है, चार प्रश्न अभी भी बचे हुए हैं। ये काफ़ी महत्वपूर्ण रीट है। अगली महत्वपूर्ण सूचना है रिजल्ट को लेकर के, इसका रिजल्ट कब जारी होगा? तो इसका जो रिजल्ट है वो रिजल्ट को लेकर के सचिव महोदय से बातचीत भी की गई है। छात्र परसों गए हुए थे छात्र मिलने के लिए, तो उन्होंने बताया है कि हम 25 तारीख 15 मार्च से लेकर के 31 मार्च के बीच में रिजल्ट जारी कर देंगे। और उन्होंने जो छात्र कोर्ट में गए उनको लेकर के भी काफ़ा ना, काफ़ी नाराज़गी जताई। तो फिलहाल जल्दी आप लोगों का रिजल्ट देखने को मिलेगा। और आज आज समाचार पत्रों में भी छपा हुआ है कि लेखपाल भर्ती मामले में आयोग ने विकल्प में एक शब्द में विकल्प में एक शब्द कम लिखें, ऐसा जो मुख्य परीक्षा में विकल्प डी चुनने वाले अभ्यर्थियों को एक अंक दिए जाएँ दिए जाने का आदेश दिया है। और जो विकल्प ए और डी लगाए हैं उसमें एक अंक सबको दे दिए जाने दिए जान दिए जाने का आदेश दिया है। और ये इन इन प्रश्नों पे है प्रश्न विवाद था। प्रश्न संख्या इकसठ, अठहत्तर, अट्ठासी, बानबे और तिरानवे के सवालों के लिए उत्तर विकल्प सही नहीं है, ऐसा नितेश कुमार सिंह यादव की ओर से कहा गया था और रीड डाल के बताया गया था, दिनेश नितेश कुमार सिंह यादव। तो फिलहाल आप लोगों का रिजल्ट जल्दी आने वाला है। अब बात कर लेते हैं यूपीपीएससी को लेकर के। यूपीपीएससी का जो पहले बात कर लेते हैं, छत्तीस हज़ार पदों पर UP POLICE भर्ती होने वाली है। जी हाँ, छत्तीस हज़ार पदों पर UP POLICE भर्ती होने वाली है। जल्द ही आप लोगों को छत्तीस हज़ार पदों पर भर्ती देखने को मिलेगा। यहाँ देख सकते हैं, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती यानी प्रोन्नति बोर्ड जल्दी पैंतीस हज़ार सात सौ सत्तावन पदों पर सीधी सिपाहियों की भर्ती सीधी भर्ती प्रक्रिया शुरू करने जा रहा है। इसके तहत नागरिक पुलिस के छब्बीस हज़ार दो सौ दस सिपाही भर्ती किए जाएंगे। तय हुआ है कि नागरिक पुलिस भर्ती में करीब बावन सौ महिलाएं सिपाहियों में से पच्चीस सौ पीएससी की महिला वाहिनी में भेजी जाएंगी। पीएससी की महिला वाहिनी में सिपाहियों में तीन से पाँच वर्ष तक का तैनात किया जाएगा। उसके बाद उनको वापस नागरिक पुलिस में भेज दिया जाएगा। अपनी सेवा काल की बाकी अवधि के दौरान वह थानों और पुलिस की विभिन्न शाखाओं में कार्यरत रहेंगी। तो फिलहाल इसको लेकर के तैयारियां काफ़ी समय से चलाई चलाई जा रही हैं। कोई एजेंसी तैयार नहीं थी लेने को लेकर, क्योंकि हर परीक्षा में धोखाधड़ी सेंधमारी को लेकर के काफ़ी परीक्षा एजेंसियाँ डरी हुई, इसलिए कोई ऑनलाइन टेंडर लेने को तैयार नहीं हुआ। इसलिए आयोग अब चाह रहा है कि इसको हम ऑफलाइन करा दें परीक्षा। इसके लेकर के जल्दी आप लोगों को विज्ञापन देखने को मिलेगा लगभग छत्तीस हज़ार पदों पर। तो ये खुशखबरी है आप लोगों के लिए, जल्दी ही UP POLICE की भर्ती आने वाली है। अब बातचीत कर लेते हैं, अब बात कर लेते हैं यूपीपीएससी न्यूज़ को लेकर के। यूपीपीएससी न्यूज़ बिग न्यूज़ है, योग्य नहीं मिले अभ्यर्थी, इसलिए पद रह गए खाली। पहले तो बात कर लेते हैं कि सबसे पहली बात यह कि सब छात्र बहुत खुश हैं, क्योंकि ऑप्शनल हटने से छात्रों में बहुत खुशी है। इसमें तीन समस्याओं का समाधान हो गया। विज्ञान और मानविकी विवाद का हमेशा हमेशा के लिए विराम लग गया। स्केलिंग की समस्या का भी समाधान हो गया और जो हिंदी और अंग्रेजी की समस्या थी उसका भी समाधान हो गया। जो छात्र हिंदी अंग्रेजी की समस्या को बता रहे थे वो हो गया। इसको लेकर के छात्र काफ़ी खुश हैं और प्रतियोगी छात्र सत्ताईस तारीख को जश्न मनाएंगे। अब यूपी के अभ्यर्थियों के लिए आसान हो जाए हो गई है तैयारी। दो हज़ार अठारह में स्केलिंग को लेकर के बहुत बड़ा विवाद हुआ था। इन सभी समस्याओं का हमेशा के लिए समाधान हो गया है और छात्र काफ़ी खुश हैं। इन सभी समस्याओं के लिए हमेशा हमेशा के लिए विराम लग गया है। अब दो प्रश्न पत्र होंगे मुख्य परीक्षा में, उत्तर प्रदेश एक और उत्तर प्रदेश दो। सभी के साथ समा, सबके सामने समान समानता का अवसर है और सभी अब समानता के अवसर के साथ किसी प्रकार का भेदभाव नहीं होगा, जिससे अब सभी छात्र अपनी मेहनत के बल बलबूते पर आगे बढ़ सकेंगे। कोई उनमें विराम नहीं लग पाएगा, कोई कोई अवरोध नहीं होगा। अगली महत्वपूर्ण सूचना है वो है यूपीपीएससी की लेकर के दस अभ्यर्थियों की इंटरव्यू तिथियां बदल दी गई हैं। आप लोग पता करके अच्छे तरीके से जाइए। कल यूपीपीएससी ने अड़सठ रेडियोलॉजिस्ट के अड़सठ पदों पर चयन परिणाम घोषित किया, जिसमें से चार ही अभ्यर्थियों का चयन हो पाया है और बाकी चौंसठ अभ्यर्थियों के पदों पर योग्य अभ्यर्थी नहीं मिले, इसलिए पद खाली रह गए। अगली महत्वपूर्ण सूचना यूपी ट्रिपल एस सी की, यूपीपीएससी की ही है। मुख्य परीक्षा इंटरव्यू चल रहे हैं, यूपीपीएससी के इंटरव्यू चल रहे हैं। इसमें मुख्य इसमें यह भी सवाल पूछा गया कि मुख्य परीक्षा में बदलाव को सही मानते हैं कि गलत। पीसीएस अभ्यर्थियों के नजरिए को परखने के लिए सवालों की रही अधिकता। पीसीएस मुख्य परीक्षा में वैकल्पिक विषय हटाए जाने को लेकर सही है या गलत, ये पूछा गया। दूसरी पूछा गया, आप अगर एसडीएम हैं और आपकी मातहत महिला स्टेनो को डीएम और कार्यालय में बुलाना चाह डीएम अपने कार्यालय में बुलाना चाहते हैं, लेकिन वह सुरक्षा कारणों से नहीं जाना चाहती है, तो आप क्या करेंगे? इस तरह से हिंडनबर्ग रिपोर्ट के बारे में क्या जानती हैं, इस, इस रिपोर्ट का हिंडनबर्ग क्यों पड़ा, हिंडनबर्ग नाम क्यों पड़ा और यह कहाँ से लिया गया है। अडानी ने अपने शेयर वापस क्यों लिए और इस मामले में सेबी का क्या रोल है? कीन्सियल अर्थव्यवस्था आज की क्लासिकल अर्थव्यवस्था क्या है? जिस तहसील में आप एसडीएम के तौर पर नियुक्त मिलती है वहां सबसे पहले तीन काम क्या करवाएंगे? भारत और यूएसए के बीच वर्तमान में किस तरह के संबंध हैं? विश्व स्तर पर चीन की क्या नीति है? यूएनएनसी में चेयर चेयरमैनशिप किस देश के पास है और बजट का कौन सा मॉल कौन सा मॉल बनाने का प्रस्ताव शामिल है? विज्ञान के प्रति भारत का क्या नजरिया है? ईस्ट इंडिया कंपनी किसके शासनकाल में भारत आई थी? यूएसए ने नाटो का गठन किया तो किया तो रूप से कौन सा संगठन बनाया? रूस, यह रूस है। रूस ने कौन से संगठन में पत्थरों का हथियार के रूप में प्रयोग कब से शुरू हुआ? महात्मा गांधी को महात्मा की उपाधि किसने दी? आप पीसीएस की तैयारी कब से कर रहे हैं और अखंड भारत को लेकर के आपका क्या विचार है? भारत आसियाना का हिस्सा है या भारत आसि, आसियान आसियान का हिस्सा है या नहीं? बजट में कहाँ विश्वविद्यालय खोले जाने का प्रावधान है? ये सभी बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल पूछे गए। बहुत ही प्रतिष्ठित परीक्षा है और इसी तरह के सवाल पूछे जाते हैं जो समा जो तत्कालीन सामाजिक पृष्ठभूमि के नज़रियों को आप लोगों को जानना चाहते हैं कि आप कितना अपडेट हैं, कितना अपने समाज देश के प्रति कितना सतर्कता से सोचते हैं और किन उनके मुद्दों पर क्या अपना विचार रखते हैं, उन मुद्दों को कहाँ तक जानते हैं। इन सभी महत्वपूर्ण खबरों को और इन सब चीज़ों को जांचा परखा जाता है इंटरव्यू में। तो उसी तरह के सवाल है। फिलहाल ये रहा वीडियो। वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।